E X one zero one two in the tool change area कैसे रीसेट करते हैं रोबोड्रिल मशीन में, चलो उसको फॉलो करते हैं। कैसे रीसेट करेंगे वो देखेंगे। पहले हम लोग को पैरामीटर्स पे जाएंगे। पैरामीटर में parameter right enable switch on करना पड़ेगा। पैरामीटर एनेबल स्विच ऑन करने के लिए हमको एम डी आई मोड पे जाना पड़ेगा। एम डी आई मोड में जाके वहाँ पे जीरो होगा, उसको वन करके इनपुट देना पड़ेगा। इनपुट देने के बाद पैरामीटर एनेबल स्विच ऑन हो जाएगा। उसके बाद हम कीप रिले पे जाना है। कीप रिले पे जाके K zero zero one zero K ten उसको बोल सकते हैं, के टेन पॉइंट सेवन जाना है। के टेन पॉइंट सेवन जाके वहाँ पे ऑलरेडी जीरो होगा, उसको बाईपास करना है। बाईपास करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा ना, बाईपास करने के लिए हमको के टेन पॉइंट सेवन पे जाके वन करना है और वन करके फिर हम उसको वो इनपुट देना है। इनपुट देने के बाद वन हो गया। वन होने के बाद हम चेक करेंगे वन हुआ या नहीं हुआ। वन हो गया। वन होने के बाद हम क्या कर सकते हैं ना, मैनुअल मोड पे जाएंगे। मैनुअल मोड में जाके जेड एक्सिस सिलेक्शन करेंगे। जेड एक्सिस सिलेक्शन करके डाउन करेंगे। डाउन करने के बाद जेड एक्सिस डाउन हो गया। फिर पैरामीटर एनेबल स्विच जीरो कर देंगे। जीरो करने के बाद हमारा अलार्म रीसेट कर देंगे। रीसेट हो गया।